हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? कैसा गया आपका एग्जाम? गाइस मैं बार बार बोल रहा था ना कि दिन पर दिन जो हाँ सारे स्टेट्स हैं वो अब अपने को इवॉल्व कर रहे हैं। क्लियर? तो बट ऑब्वियस कुछ स्टूडेंट परेशान थे कि सर पेपर कुछ खास नहीं हुआ, परेशान नहीं होंगे। आइए पेपर के बारे में समझते हैं। सो, इस बार हमने ये देखा कि बिहार स्पेशल क्वेश्चंस कम थे, करंट अफेयर्स क्वेश्चन कम थे, तो ये दो सेगमेंट काफी आपको लो लगा। और अब मैं बोलूंगा तो लोग बोलेंगे कि मार्केटिंग कर रहे हो गुरुजी, ठीक। सो, जो वहां पे मैंने जिन इंस्टीट्यूट्स में दिल्ली पे मैंने BPSC के लिए ज्योग्राफी पढ़ाई है, ऑल क्वेश्चंस ज्योग्राफी के नोट्स से आए हैं, ठीक। जहां मैंने बायो पढ़ाया है, सिर्फ एक क्वेश्चन को छोड़ के सारे क्वेश्चंस नोट्स से आए हैं। गाइस इससे खुशी मिलती है कि और हम मेहनत करें ताकि आपको और हम कॉपरेट हेल्प सहयोग कर पाएं। बिना समय लगाए हुए आइए जल्दी से सेशन को स्टार्ट करते हैं। So which of the following liquid is a bad conductor of electricity? निम्न में से कौन सा तरल बिजली का कुचालक है? बैड कंडक्टर और कुचालक की बात हो रही है। आपको जो आंसर समझ में आए वो आप इसमें करते जाओगे। Clear guys? बट ऑब्वियस आमतौर पे ऐसे क्वेश्चंस जो आया करते थे तो उसमें डिस्टिल वाटर एक सॉल्यूशन होता था, ठीक। अब इसमें लेमन जूस में, सॉल्टेड वाटर में, ऑरेंज जूस में, सब में आयंस हैं, सब इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर हैं। तो इसका आंसर हो गया none of the above, none of the above हो गया आंसर 26 का डी, क्योंकि सारे सारे क्या है, क्वेश्चन पूछा कि भाई बैड कंडक्टर कौन है, all of them are good conductor, सारे क्या हैं, गुड कंडक्टर हैं, सुचालक हैं, बिजली के सुचालक हैं, गुड कंडक्टर हैं, ठीक। अगर इसमें डिस्टिल वाटर होता तो हम डिस्टिल वाटर जो कि आयंस रिलीज नहीं करता तो हम उसको ऑप्ट करते, ठीक। आइए तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन जब मैंने ऑफलाइन बैच में लिया था तो थ्री डायमेंशनल एनिमेशंस भी दिखाया था, और गाइस मेरे शॉर्ट्स भी उस कोचिंग इंस्टीट्यूट के चैनल पे पड़े हुए हैं जिसमें पूरा डीएनए घूम रहा है और मैंने इसकी बात की है। So double helical structure of DNA was discovered by Watson and Crick. James Watson और फ्रांसिस क्रिक ने डबल हेलिकल डीएनए की संरचना की खोज की। इसमें हमने देखा कि कैसे डीएनए के दो स्ट्रैंड, दो धागे एक स्ट्रैंड का बेस दूसरे स्ट्रैंड के बेस से नाइट्रोजनस के क्षार से आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हैं। याद आया आपको प्यूरिन वाली बात, ए जी ट्रिक दिया था आपको, सी टी पिरिमिडीन वाली बात, और फिर तुलना की थी आरएनए से कि अगर डीएनए के पास ए जी सी टी है तो आरएनए के पास यूरासिल है। क्लियर? तो ये हमने समझा, ये हमने इसके डबल हेलिकल स्ट्रक्चर की बात की, मेजर ग्रुप माइनर ग्रुप की बात की। ठीक, आइए come on the next question. Two objects of different masses falling freely near the surface of moon. अलग अलग द्रव्यमान की दो वस्तुएं चंद्रमा की सतह के पास स्वतंत्र रूप से गिरने से क्या होगा, आपको देखना है। मैं साइड जा रहा हूं। ठीक, experience forces of same magnitude, समान परिमाण के बल का अनुभव होगा, एक विकल्प ये है। डिफरेंट एक्सेलरेशन, अलग अलग त्वरण होगा। Undergoes change in their inertia, उनके जड़त्व में परिवर्तन होगा। Have same velocity at any instant, किसी भी क्षण एक ही वेग होगा। Guys, irrespective of the mass, अगर उनके मास की बात करें, द्रव्यमान की बात करें, भले उनके द्रव्यमान अलग अलग हो, किसी भी क्षण उनका एक ही वेग होगा। Have same velocity at any instant. ठीक, acceleration due to gravity is independent of mass of the body. Hence, same acceleration due to gravity of moon is applied on both objects. So they will have same velocities at any instant irrespective of their masses. So 28 का D is the right answer. ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। गाइस, ये तो मैंने अभी हाल ही में दिल्ली मुखर्जी नगर में हिंदी माध्यम में क्लास ले रहा था, तो मैंने बहुत जबरदस्त एनिमेशन दिखाया। कल की बात है, हाल ही की कल की बात है। The process that continually add new crust, three D dimension से हमने दिखाया है कि कैसे कैसे दो प्लेट एक दूसरे से दूर जा रही हैं। जब हम प्लेट टेक्टोनिक्स का डिस्कशन कर रहे थे, कन्वेयर बेल्ट प्रिंसिपल की बात कर रहे थे और मेंटल प्लूम कन्वेक्टिव करंट्स की बात की कि कैसे दो प्लेट को ड्रैग करके और समुद्रों के मिड ओशनिक रीज पे न्यू क्रस्ट की फॉर्मेशन हो रही है, महासागरी तल का, समुद्र तल का फैलाव हो रही है, सी फ्लोर स्प्रेडिंग हो रही है, क्योंकि प्लेट मार्जिन एक दूसरे से दूर जा रही है, डाइवर्जेंट हो रही है।
और यहां पे दरारी उद्भेदन फिशर टाइप ऑफ इरप्शन हो रहा है। सो 30 का D is the right answer. लगातार नई परत जोड़ने वाली प्रक्रिया समुद्र तल का फैलाव है। ठीक, सबडक्शन निस्खलन से तो समुद्री पर्पटी ओशनिक क्रस्ट टूट रही है। भूकंप टूटने के बाद जो मैग्मा बना उसने आंतरिक हलचल की और वहां उसने इंटरनल डिस्टर्बेंस किया। ठीक, mantle plume convective currents plates को ड्रैग करने का प्रयास कर रही है, तो आपके पास D is the right answer. Sea floor spreading keyword था, समुद्र तल का फैलाव और महासागरीय नई भूपर्पटी का न्यू ओशनिक क्रस्ट की फॉर्मेशन। गाइस बहुत प्यारा क्वेश्चन, आइए जरा इस क्वेश्चन पे आते हैं। अब BPSC भी आपसे बोल रही है कि सिर्फ फैक्चुअल बातों से काम नहीं चलेगा। Be alert, be attentive. The theory that states pieces of the earth crust are in constant slow motion driven by movement in the mantle. भूपटल के टुकड़े मेंटल में गति द्वारा निरंतर धीमी गति से प्रवाहित होते हैं, इस सिद्धांत को क्या कहेंगे? ठीक, इस सिद्धांत को क्या कहेंगे? अब slow motion driven by movement in the mantle, अगर हम कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की बात करें तो वेगनर ने कहीं इसकी चर्चा नहीं की है। वेगनर ने किसकी चर्चा की है? पोलर फ्लिंग की चर्चा की है, टाइडल फोर्सेस की चर्चा की है। तो guys theory of plate boundary तो है नहीं, ड्रिफ्ट तो है नहीं, पेंजिया पैंथलासा तो वेगनर के सिद्धांत का ही भाग है। थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स में हमने पढ़ा कि कैसे मेंटल प्लूम, थर्मल करेंट्स, संवहनी धाराएं, तापीय धाराएं रिस्पॉन्सिबल हैं, प्लेटों को अलग-अलग दिशाओं में चारों तरफ लेकर जा रही है। चाहे वो प्लेट कॉन्टिनेंटल है, महाद्वीपीय है, चाहे महासागरीय है, ओशनिक है। So plates are in motion in all directions. ठीक, सो 31 का D is the plate tectonic सिद्धांत is the right answer. Guys hope you are enjoying. अभी मुखर्जी नगर में मैंने एक BPSC बैच में ज्योग्राफी विद ग्रेट एनिमेशन कराया था। ठीक, what is expanded form of term mRNA? ठीक, जब भी मैं न्यूक्लिक एसिड पढ़ाता हूं, डीएनए आरएनए पढ़ाता हूं, आरएनए के प्रकार पढ़ाता हूं, ठीक, सो एमआरएनए मैसेंजर आरएनए, इतना ही पूछा बस। हमने तो इतना भी पढ़ा है कि डीएनए से डीएनए का बनना रेप्लिकेशन, याद आ रहा है, और डीएनए से आरएनए का बनना ट्रांसक्रिप्शन न्यूक्लियस में हुआ, और फिर ये आरएनए मैसेंजर आरएनए मैसेज लेके साइटोप्लाज्म में आया और राइबोसोम्स के हेल्प से इसने ट्रांसलेशन कराया, प्रोटीन का निर्माण कराया, प्रोटीन की फॉर्मेशन हुई। तो यहाँ पे 32 की बात हो रही है, messenger ribonucleic acid, B is the right answer. ठीक, आइए guys, an AC current can be produced by, AC current कैसे हम उत्पन्न करते हैं? अगर हम ट्रांसफार्मर की बात करें तो ट्रांसफार्मर क्या कर रहा है? Law of conservation of energy पे काम कर रहा है कि energy can not be created और डिस्ट्रॉयड, ओनली ट्रांसफॉर्म्ड। ट्रांसफार्मर इलेक्ट्रिसिटी नहीं बना रहा है, मेयरली वोल्टेज को चेंज कर रहा है ताकि यूजर की नीड को सूट करे। ठीक, तो अगर इस प्रश्न की बात करें तो ट्रांसफार्मर कोई एसी करंट प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। आगे देखते हैं अगला ऑप्शन क्या था, डायनेमो। डायनेमो में क्या हो रहा है, मैकेनिकल रोटेशन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन रही है। Electromagnetically power device that generates direct current electric power, इसे हम जनरेटर भी बोलते हैं। Usually refers to an alternator that generates alternating current power. तो यहां पे हमने इसे बी वाले ऑप्शन को ऑप्ट कर लिया है। चोक कॉइल क्या है भाई, हम यूज कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में to allow DC current to flow through while blocking AC current from passing. तो चोक कॉइल डीसी को अलाउ कर रहा है। इस कॉइल को नंबर ऑफ डिवाइसेस में यूज करते हैं, है ना गाइस। तो आइए इस क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो उपलब्ध ऑप्शन है उसमें हमने डी वाले को ऑप्ट कर लिया। डायनामो दो तरह के होंगे, इतना डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूं। ठीक, करंट डेंसिटी क्या है, धारा घनत्व क्या है भाई, धारा घनत्व से तात्पर्य क्या है, जल्दी से इस सवाल का आप जवाब देने का प्रयास करिए। आप क्या समझ पा रहे हो भाई? टोटल अमाउंट ऑफ करंट जो फ्लो कर रहा है, ठीक, one unit value of cross sectional area, one unit of cross sectional area, तो जाहिर सी बात है ये एक वेक्टर सदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है। Current density refers to total amount of current which is flowing through one unit value of a cross sectional area and it is a vector quantity. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस बहुत फास्ट तो नहीं कर रहा, मैं चाह रहा हूं कि जल्दी से आपको सारे आंसर सही से बता दे। अगर हम मेडिकल केमिस्ट्री में दवाओं के वर्गीकरण की बात करें, what is the basis of most useful classification of medicals medications in medical chemistry? Medical chemistry में हम दवाओं के वर्गीकरण कई तरीके से करते हैं, ठीक, कई बेसिस पर करते हैं, लेकिन the most useful beneficial is on the basis of molecular target. आणविक लक्ष्य, ये आपका मॉलिक्यूलर टारगेट के बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक भाई, आप किसको टारगेट कर रहे हो, देखिए जरा, the most useful classification of drugs for medical chemist is on the basis of molecular targets. ठीक, ड्रग्स जो इंटरेक्ट करेंगे बायोमोलिक्यूल से, जैसे कार्बोहाइड्रेट से, लिपिड से, प्रोटीन से, न्यूक्लिक एसिड से, प्रेजेंट इन ह्यूमन बॉडी, तो इनको आप टारगेट मॉलिक्यूल्स और ड्रग टारगेट्स बोलते हो। तो यहाँ पे C is the right answer. ठीक, तो अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें, it is the most widely accepted. Which of the following slow down the reaction rate? देखिए आप, अगर आपसे बात करें, ठीक, तो इनहिबिटर्स अगर ऑप्शंस में होता या कैटालिटिक पॉइजन ऑप्शन में होता तो हम इसे ऑप्ट करते एज अ राइट आंसर। कौन सा प्रतिक्रिया की दर को धीमा करता है? तो यहां पे आप कैटलिस्ट इसलिए ऑप्ट नहीं कर रहे हो कि आपके पास होमोजीनस और हेट्रोजीनस और प्रमोटर जैसे ऑप्शंस हैं। सो निम्न में से को, उपयुक्त में से कोई नहीं, none of the above. Catalytic poison एक केमिकल है, अगर वो छोटी मात्रा में प्रेजेंट है तो कैटलिक के एक्शन को डिस्टर्ब करता है। For example, any arsenic impurity present in reacting gas will disrupt the activity of vanadium pentoxide catalyst in synthesis of sulfuric acid by contact method.
क्या बोलेंगे आप? जो रेट ऑफ रिएक्शंस को घटा रहा है उसे आप बोलोगे इनहिबिटर्स, और दिए गए विकल्प में इनहिबिटर नहीं है, इसीलिए हमने ऑप्ट किया none of the above. Clear? चलिए आगे और समझते हैं। Input and output nerves meet at, आगत और निर्गत तंत्रिकाएं कहां मिलती हैं? अब ये मिलती तो स्पाइनल कॉर्ड में है, स्पाइनल कॉर्ड विकल्प में नहीं है, लेकिन सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड से मिलके बना है। So right answer is C, C is the right answer. केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। 37 का C is the right answer. ठीक, देखिए आप, सो इनपुट नर्व्स क्या है? ठीक, इनपुट नर्व्स वो है sensory neurons from sense organ to brain, sense organ से ब्रेन आ रही है। आउटपुट नर्व्स क्या है? Motor neurons from brain to sense organ. ये reflex arc connection between the input and output nerves meet in a bundle in the spinal cord. क्योंकि ऑप्शन उसमें नहीं था। In fact nerves from all over body meet in a bundle in spinal cord on their way to the brain. तो क्या हो रहा है, चूंकि स्पाइनल कॉर्ड ऑप्शन नहीं है तो क्या हुआ, हमारे पास सेंट्रल नर्वस सिस्टम वाला ऑप्शन तो है ही, हार्ट नहीं होगा, लीवर नहीं होगा, हम ऑप्ट करेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम। क्लियर? आइए, which of the following technologies, देखिए जरा, will be enabled by 5G mobile communication. 5G mobile संचार नेटवर्क द्वारा सक्षम क्या की जाएंगी? Internet of things, yes. Edge computing, yes. Network slicing, yes. A 1, 2 and 3। आप देख रहे हो कितना अवेयर रहना आपका जरूरी है। क्लियर गाइस? मैं साइड हो जा रहा हूं, आप एक इमेज देखिए, have a look on screen. मैं साइड हो गया, देखिए आप। तो बिल्कुल अगर आप इसे और ऑप्शंस दिए जाएं, device to device communication, ultra densification, radio access technique, big data and mobile cloud computing, green communication, massive MIMO, तो ये सारे ऑप्शंस भी आप याद रखेंगे। मैं साइड हो जा रहा हूं, आप इसे ध्यान से देख लें। तो ए ऑप्शन 1, 2 एंड 3, 38 का A is the option. Guys हम लोग सेट बी कर रहे हैं, सेट बी कर रहे हैं।
ठीक, match list one with list two. बहुत पुराना सूची एक और सूची दो को मिला रहे हैं आप। कैसिनी हाइजेंस शनि और उसके रिंगों के लिए ए का टू, जैसे आपने ए का टू मिलाया, जूनो जुपिटर बी का वन मिलाया, ए का टू बी का वन जैसे हमने मिलाया, Artemis human space flight moon to Mars और वेरिटास वीनस, सी का फोर डी का three, B is the right answer, thirty nine का बी। गाइस कितना weightage science and tech science का, बायो का, ज्योग्राफी का बढ़ रहा है। सिक्सटी प्लस क्वेश्चंस आप इस सेगमेंट से पाओगे, इसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक, चलिए come on the next question. List one कपड़े है, लिस्ट टू उत्पत्ति है। लिनेन, कोयर जटा, मोहर, डाउन, अंग्रेजी को देवनागरी में लिख दिया है। अगर लिनेन की बात करें सो गाइस सन का पौधा, फ्लेक्स प्लांट, ए का टू, कोयर की बात करें नारियल, बी का वन, ए का टू और बी का वन जैसे हमने किया, हमारे पास सी का फोर, मोहर अंगूरा बकरी और डाउन बतख और गीज के पंख से। डी इज द आंसर, चालीस का डी। ठीक, चलिए चालीस का डी। आएंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन। आप जरा क्वेश्चन एक बार पढ़िए और फिर मैं आपसे बात करता हूं। Taeniasis is an intestinal infection caused by three species of tapeworm. फीता, ये आंतों का संक्रमण है। टेपवर्म फीता कृमि की तीन प्रजातियां हैं, टीनिया सोलियम, टीनिया सेगिनेटा और टीनिया एशियाटिका। ठीक है, जब सिस्ट डेवलप होगा मस्तिष्क में, when cyst develops in the brain, condition is called neurocysticercosis, NCC. Guys, statement one correct है। आपसे पूछा करेक्ट कौन सा है, लेकिन स्टेटमेंट टू गलत है। Statement two is not correct. तो न्यूरोसिस्टिरोसिस की अगर चर्चा करें, अगर आपसे इसकी बात करें, तो आइए जरा आप इसको समझने का प्रयास करिए।
ठीक, आखिर हो कैसे रहा है देखिए जरा। Taeniasis in human is parasitic infection caused by tapeworm species. फीता कृमि के प्रजातियों से होने वाला संक्रमण है, इंफेक्शन है। टीनिया सेजिनेटा बीफ में है, ठीक, beef tapeworm. Taenia solium pork, जो सुअर का मांस है उसकी बात हो रही है। And Taenia asiatica Asian tapeworm. Human can become infected कब? जब इनके मांस ठीक से नहीं पके, अंडर कुक्ड रह गए, तो ये टीनियासिस आपके आंतों का संक्रमण कर रहा है। इतना ठीक है गाइस, आइए आगे और समझते हैं। न्यूरोसिस्टोसिस ये एक प्रिवेंटेबल पैरासिटिक इंफेक्शन है। ये भी आपके केंद्रीय तंत्र का तंत्र को, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को <clears throat> प्रभावित कर रहा है। Caused by pork tapeworm Taenia solium. ये पोर्क टेपवर्म टीनिया सोलियम या, या तो पोर्क ठीक से पका नहीं, या पानी का कॉन्टामिनेशन है, पानी में टेपवर्म के एग्स हैं, ठीक, इसमें हो क्या रहा है, इससे इंफेक्शन हो रहा है, और यही इपिलेप्सी का होने का, सीजर्स के होने का बहुत बड़ा कारण है। तो स्टेटमेंट वन सही था, टू गलत था। या आप इसके चक्र को, टीनिया सेजिनेटा के चक्र को देख पा रहे हो, कैसे आपके आंतों में कर रहा है ये संक्रमण। ठीक, चलिए, which of the following are computer languages? COBRA अब फॉलो नहीं करते, पाइथन, स्क्विरल, जावा आज भी फॉलो करते हैं। सवाल ये बना, फॉलो करते या नहीं करते, लैंग्वेज तो है ही, तो हमारे पास all of the above D का विकल्प सुचारू रूप से दिख रहा है। COBRA, Python, Squirrel, Java. Python और जावा काफी चर्चित है। दो और चार, देखिए आप स्मार्टनेस कैसे निकालोगे आप, पाइथन और जावा सबको पता है, two and four, two and four का कोई विकल्प नहीं है, तो आप ऑल ऑफ द अबव ऐसे भी आंसर निकाल सकते हैं। ठीक, चलिए, chat GPT, chat GPT, chat GPT पूरा हंगामा मचा हुआ था, प्रश्न आना ही था, है ना गाइस। देखिए आप, फुल फॉर्म ऑफ जीपीटी, Generative pre trained transformer, A is the right answer. समाचारों में देखी गई चैट जीपीटी में जीपीटी का पूर्ण रूप generative pre trained transformer, A is the right answer. A आपका लोगो आपने देखा हुआ है, ठीक। Chat generative pre trained transformer एक large language model based chatbot है, develop by OpenAI and launch on 30 नवंबर 2022। काफी हंगामा हुआ। Which enable users to refine and steer a conversation towards a desired length, format, style and level of detail and languages. ठीक है, ज्यादा समय नहीं लगाएंगे। ये क्वेश्चन बिल्कुल मैंने ऑफलाइन बैच में एग्जाम्पल दिया था कि भाई अगर आपको गुलाब जामुन या कोई मिठाई जो आपको पसंद है खाने को मिले, जीभ लप से बाहर निकालोगे, लप मीन्स फ्रंटल पार्ट पे स्वीट के टेस्ट बड है। खट्टा सोच के गालों के पास खट्टापन आ रहा है, याद करिए। कड़वा के लिए दवा पीछे लेकर जाओगे, वही उसके बीटा के टेस्ट बड है, ठीक। यानी आपके पास मीठे का है, कड़वे का है, ध्यान सुनिएगा, मसालेदार का नहीं है, ठीक, मसालेदार का नहीं है, ठीक है। अब चार, चार वाला विकल्प आपके पास नहीं है, ठीक। तीखा, हमने कहा तीखा में पूरे आपके जीभ में सेंसेशन होती है, मन करता है कि जीभ बाहर निकाल दूं। कैप्सिन नामक पदार्थ मिर्ची कैप्सिकम एनम में है जो सेंसेशन के लिए जिम्मेदार है। क्या पूछा? करेक्ट कोड आपको पूछना है, नॉट पूछा है नहीं। तो स्वीट यस, मीठा यस, कड़वा यस, नमकीन यस, उमामी यस, खट्टा यस, ठीक। क्या क्या नहीं? चार और सात नहीं, डी फोर एंड सेवन आपके पास आंसर है, जिसके टेस्ट बड नहीं है, स्वाद की बड नहीं है, ये आपको दिख रहा है। कड़वापन का, खट्टेपन का, सॉल्ट का, मीठा का, तीखापन पूरा सेंसेशन कॉज करेगा और मसाले का कोई टेस्ट बड नहीं होता। ठीक है गाइस, आइए come on the next question. Sweet से क्या हो रहा है? आप कार्बोहाइड्रेट को चबा के माल्टोज और शुगर के फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हो।
खट्टेपन के टेस्ट बड क्या कर रहे हैं, है ना, prevent intake of toxic substance. Salty क्या कर रहा है, सॉल्ट के बैलेंस को मेंटेन कर रहा है। बिटर वाले टेस्ट बड कड़वे सामान को लेने से मना कर रहे हैं। उमामी आपको प्रोटीन की इंटेक के लिए प्रमोट कर रहा है। प्रॉपर ग्रोथ और मेंटेन आपका बना रहे उसके लिए ये एक इंपॉर्टेंट टेस्ट बड आपको दिख रहा है। गाइस बिल्कुल जब मैंने ऑफलाइन बैच में नर्वस सिस्टम कराया तो 10-12 डिसऑर्डर्स मैंने लिखाई है, है ना। आइए देखते हैं, which of the following pairs are correctly matched. Anorexia, guys anorexia एक ईटिंग डिसऑर्डर है। हमेशा इंसान चाहेगा कि अपना वेट लूज करे, डाइटिंग करे और बीमार पड़ जाए। यानी वन का ई है, यानी वन गलत है, ठीक। इनसोम्निया, ये तो कॉमन स्लीप डिसऑर्डर है। टू का दिस, यानी टू गलत है। वन कट, टू कट, जहां वन आएगा तो ऑल नहीं होगा, ठीक। ओनली वन एंड टू गलत है, करेक्ट पूछना है आपको। टू आ गया, ये भी गलत है। थ्योरी ऑफ एलिमिनेशन, इतना जो मैंने बताया आपको, इतने से अगर आपने कर लिया आपके पास ए आंसर आ गया, ओनली थ्री एंड फोर। डिस्पनिया, सांस फूल रही है, ठीक। एनोस्मिया, कोविड में लोगों ने स्मेल सेंस करना, गंध का आंशिक और पूर्ण हानि होने लगा था, ठीक। तो थ्री सही है, चार सही है, A is the answer, only three and four. चलिए आइए come on the next question. Pulsars क्या है? हाईली ब्रह्मांड में पुल्सर्स क्या है? Radio waves emitted by star, group of star, explosion of star या घूमते हुए न्यूट्रॉन तारे, रोटेटिंग न्यूट्रॉन स्टार। एक हाईली मैग्नेटाइज्ड पुल्सर्स क्या है? Highly magnetised rotating neutron star है।
जो एमिट करता है बीम्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, यानी सी आपका सही विकल्प है, घूमते हुए न्यूट्रॉन तारे। आइए इसे और देखते हैं। Pulsar is highly magnetized rotating neutron star that emits beam of electromagnetic radiations out of its magnetic pole. These radiations can be observed only when, कब, a beam of emission is pointing towards Earth. तो आपको ये दिखता है and is responsible for the pulse appearance of emissions. भाई जब बीम्स अर्थ की तरफ आती हैं और फ्लैश अक्रॉस अस, कब, जब न्यूट्रॉन स्टार रोटेट करता है तो हमें पल्सेस दिखती हैं। पल्सेस दिखने के कारण ही खगोल विद्या वैज्ञानिकों ने, एस्ट्रोनॉमर्स ने इन्हें नाम दिया एज पल्सर्स। ये है क्या? Highly magnetised rotating neutron star जो एमिट करेंगी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, कहां से? अपने मैग्नेटिक पोल से। ठीक, ये कब आपको ऑब्जर्व होंगी रेडिएशंस? ये तब ऑब्जर्व होंगी जब बीम जो एमिट हो रहा है it is pointed towards earth, तो आपको ये दिखेंगी। क्लियर है? चलिए come on the next question. बहुत प्यारा क्वेश्चन है गाइस। बजट 2023 में वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ने बात की। क्या बात की? आईआईटीज को कहा कि लैब ग्रोन डायमंड पे काम करें। ध्यान सुनिएगा, ठीक। सो लैब ग्रोन डायमंड पे काम करने की बात की, उन्होंने ग्रांट देने की बात की आईआईटीज को बजट 2023 में। क्लियर? आइए समझते इस बात को। इसमें जो डायमंड सीड कॉमनली यूज्ड है दैट इज ग्रेफाइट। प्रयोगशाला में विकसित हीरे, high temperature high pressure chemical vaporise method, ठीक, के संदर्भ में हीरे के बीज के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? ग्रेफाइट। आप जानते हो ग्रेफाइट सेडिमेंट्री रॉक है, डायमंड मेटामॉर्फिक रॉक है, high temperature high pressure. Graphite is used as diamond seed and when subjected to these extreme conditions of high temperature, high pressure, relatively inexpensive form of carbon turn into most expensive form of carbon.
बजट 2023 में लैब ग्रोन डायमंड की बात हुई, mention by finance minister Nirmala Sitharaman. Union budget में बात हुई, इन्होंने अनाउंस किया to grant give to provide grant to IITs, ताकि वो growth of LGDs lab grown diamond की बात कर सके, उस पर कार्य कर सके, इंडिया उसमें अपनी एक्सपर्टी दिखा सके। क्लियर? बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए कौन सा फाइबर का हम इस्तेमाल करते हैं? What is the fibre use to make bullet proof jacket? बड़ा ही चर्चित। गाइस राइट आंसर नायलॉन नहीं, टेरलिन नहीं, ट्वीट नहीं, Kevlar is the right answer. Kevlar की बात करें, ठीक, तो आप इसका इस्तेमाल करते हो। Is the most commonly used material as armored for protection against bullets used in handguns. क्यों? इसका रेजिस्टेंस है, स्ट्रेंथ है और हल्का वजन है। खास जो बात इसको समर्थन में लाती है, इसका रेजिस्टेंस, इसकी स्ट्रेंथ और इसका हल्का वजन। Bullet proof vest as compare to other materials. H M X, H M X का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of H M X? विकल्प देखिए, हाई मेल्टिंग एक्सप्लोसिव बिल्कुल सही है, high density mono atomic xenon ना, haze monetising her majesty. Guys D is the right answer, only one, forty nine का एक। अगर किसी विकल्प में आपकी, अगर किसी विकल्प में आपकी मुझसे सहमति नहीं हो रही है तो मैं आपको लास्ट में व्हाट्सएप नंबर दूंगा, आप उस पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर गाइस? चलिए आगे और देखते हैं। Dissolve slightly in water, very small amount of HMX will turn into a vapor in the air. ठीक है। Name of Tesla's humanoid robot launch in October 2022. अक्टूबर 2022 में लॉन्च किए गए टेस्ला के ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? गाइस ऑप्टिमस, याद आ रहा है? कितना चर्चा में था ऑप्टिमस।
ह्यूमनॉइड रोबोट है develop by American company Tesla. आइए कुछ सवालों को देखते हैं। ऑप्टिमस क्या है? एक ह्यूमनॉइड रोबोट है डेवलप बाय टेस्ला। क्या करेगा? That can perform simple task, watering plant, carrying boxes, lifting metal bars. कुछ इस तरह के आसान कार्य को परफॉर्म करेगा। कैसे बाकी ह्यूमनॉइड रोबोट से अलग है? It has cognitive ability of perceiving, planning and navigating the world. कौन टेक्नोलॉजी इसे ट्रेन करेगा, है ना? तो train by custom data center technology called as Dojo. ज्यादा नहीं बात कर रहा क्योंकि मैं जानता हूं आप आने वाले और प्रश्न के बारे में जानना चाहते हो। बड़ा पुराना प्रश्न है ये, what is Manhattan project? अगर मैनहट्टन प्रोजेक्ट की बात करूं तो ये रिसर्च और डेवलपमेंट है, है ना, जो US in collaboration with UK and support from Canada इन्होंने किया था। Research and development undertaking producing the first nuclear weapon. B is the right answer. एक अनुसंधान और विकास उपक्रम जिसने पहले परमाणु हथियार का उत्पादन किया। 51 का B is the right answer. ठीक है, ये आपको दिख रहा है मैनहट्टन प्रोजेक्ट। ठीक, research and development undertaking during the Second World War that produced the first nuclear weapon, led by US in collaboration with UK with support from Canada. आइए अगले क्वेश्चन की बात करें। एनसीईआरटीज में आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। Image formed by concave mirror, real inverted and of same size as that of object. कब? जब पोजीशन ऑब्जेक्ट की कहां पे होगी? सेंटर ऑफ कर्वेचर में। 52 का C is the right answer. C is the right answer. जब से सोलर मिशन, जब से 2015 के पेरिस क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में आईएसए लॉन्च हुआ, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, तब से photovoltaic cell, photo electric cell, solar missions, green energy, ये सारी बातें चर्चा में आई। फोटो इलेक्ट्रिक सेल एक डिवाइस है, अच्छा, जो लाइट एनर्जी को, जो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। 53 का बी।
53 का बी क्लियर। चलिए, सो सिंपल सवाल है, ज्यादा समय नहीं लगाएंगे। फोटोवोल्टिक सेल को हम सोलर सेल भी बोलते हैं, जो लाइट एनर्जी को, प्रकाश ऊर्जा को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर रहा है बाय फोटोवोल्टिक इफेक्ट, जो एक फिजिकल फेनोमेनन है। Come on next question, question number 54। Amount of solute present per unit volume और per unit mass of solution और solvent is known as dash in chemistry. विलयन और विलायक के प्रति इकाई आयतन या प्रति इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा को रसायन में किस रूप से जाना जाता है? जाहिर सी बात है, अब दो बात आपको परेशान करेगी। कंसंट्रेशन तो समझ में आ रहा है, amount of solute present per unit volume और per unit mass of solution slash solvent दिया हुआ है is known as concentration. Question is concentration किसका? Concentration of solute. D is the right answer कि भाई सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कितना है, S I unit moles per cubic metre. 54 का विलेय की सांद्रता, concentration of solute. Amount of solute present per unit volume और per unit mass of solution और solvent is known as concentration of solute. कैसे मापेंगे? Moles per cubic metre. Guys बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। अगर हम कोविड वैक्सीन की बात करें, पूरा विश्व परेशान रहा है, ठीक, तो ये कैसे कार्य कर रहा है? अब सटीक ऑप्शंस आपको नहीं मिल रहा है तो कैसे करने वाले हो आप? देखिए जरा ध्यान से, क्या विकल्प आपको लग रहा है? Introducing harmless piece of SARS CoV two COVID two virus. भाई एंटीबॉडीज इंट्रोड्यूस नहीं करते, एंटीबॉडीज हमारी बॉडी में आती है, लाइव वायरस नहीं डालते, है ना। कई बार आप न्यूक्लिक एसिड के फ्रेगमेंट यूज करते हो, ये भी गलत, ये भी गलत, आपके पास D is the right answer. देखिए आप भाई, कोविड नाइनटीन वायरस जो कोरोना वायरस है, स्पाइक प्रोटीन्स हैं, ठीक, इसी को वैक्सीन्स टारगेट करती हैं।
Vaccine does not contain any live virus, है ना। What is protein subunit vaccine? Protein subunit vaccines are type of vaccine that contains harmless copies of COVID-19 spike proteins. These vaccines do not contain entire virus. उसमें स्पाइक प्रोटीन्स के फ्रेगमेंट होती हैं। तो हमारे पास ऐसा ऑप्शन नहीं था, लेकिन harmless piece of SARS virus, harmless piece में क्या आ गया, स्पाइक प्रोटीन आ गया, और D is the right answer. Clear? चलिए, ये डब्ल्यू एच ओ के साइट से मैंने लिया है। Which of the following is not UNESCO World Heritage Site? अगर हम यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात करें तो आज हमारे पास बयालीस, फोर्टी टू यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, है ना। सितंबर 2023 में गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा स्टैब्लिश शांति निकेतन को सितंबर 2023 में इकतालीसवां और ठीक होयसलास कर्नाटका को सितंबर 2023 में बयालीसवां जोड़ा गया। इसलिए उम्मीद था कि कुछ मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये पूछेगा, ये ना पूछ के पुराना प्रश्न आपसे पूछ दिया, तो जाहिर सी बात है ये है, ये है, ये नहीं है, नॉट पूछा है, इंडिया गेट लिस्ट में नहीं है। क्लियर? आइए इस बात को आगे समझते हुए हम बढ़ते हैं। ठीक, चलिए, सो बयालीस साइट्स हैं, आगे वाले एग्जाम में पूछा जाएगा शांति निकेतन गुरु रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा स्टैब्लिश फोर्टी फर्स्ट साइट है जो सितंबर 2023 में, and Hoysalas in Karnataka again forty second है सितंबर 2023 में। ठीक, आइए देखते हैं shipwreck tourism. The shipwrecks in Indian waters have been explored at Suchi Reef. अच्छा देखिए जरा, सूची रीफ, एमी शॉल तथा Grande Island, where are these locations? Shipwreck tourism के संदर्भ में सूची रीफ, एमी शॉल, ग्रांडे द्वीप पर भारतीय जल में जहाजों के मलबे का पता लगाया गया है। ये है कहां पे? ये गोवा के ऑफ कोस्ट पे है, गोवा तट के बाहर है। Where are these locations of the coast of Goa? Clear? Suchi reef कहां प्रेजेंट है? Confluence of Marmugao harbour and peninsula land of Cabo.
Recent exploration of Amy Shoals, Goa have brought to light remain of steel hulled steam engine shipwreck. ठीक है, जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी ये तो एक्सपेक्टेड था कि प्रश्न यहां से आना है, है ना गाइस, आप भी उम्मीद कर रहे थे। क्लियर? सवाल देखिए आप, जी ट्वेंटी के मेंबर्स की बात करूं, अराउंड 85% ऑफ ग्लोबल जीडीपी, वैश्विक जीडीपी का लगभग 85%, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, है ना, क्लियर है भाई। इसमें 19 sovereign countries, European Union, African Union सब आ गए, ठीक। About 50% ऑफ ग्लोबल ट्रेड, गाइस ये तो 75% पहुंच गया है, गलत। वैश्विक व्यापार का लगभग 75%। जैसे दूसरा गलत हुआ, करेक्ट पूछना है, ये गलत और 1, 2 एंड 3 गलत। 2/3 ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन बिल्कुल सही है, ठीक। 2/3 of world population and 60% of world land area, 1 and 3। आइए C is the right answer, 63 का सी 1 एंड 3, ठीक। हैव लुक, देखिए आप, ग्रुप 20 जी ट्वेंटी इंटरगवर्नमेंटल फोरम है, comprising 19 sovereign countries, European Union and African Union. It works to address major issues, global economy, international financial stability, climate change mitigation and सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आगे और समझिएगा। Most world largest economies, finance ministries, industrial and developing countries, 80% of gross world product, 75% of अंतर्राष्ट्रीय trade, 2/3 of population and 60% of world's land area. कितना इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। आइए come on the next question. 3 day celebration of Thadingyut, Thadingyut महोत्सव का 3 दिवसीय उत्सव।
कहां मनाया गया, किस देश में मनाया गया? Burmese lunar month, Myanmar. A is the right answer. 68 का ए, ए आपके सामने सही विकल्प दिख रहा है। Lightning festival of Myanmar held on full moon day of Burmese Chandrama month, lunar month of Thadingyut, है ना, ठीक है। Come on the next question. Net metering पहले UPSC में भी पूछ चुका है। नेट मीटरिंग को कभी-कभी समाचार पत्रों में किसके प्रचार के संदर्भ में देखा जाता है? Net metering is sometimes seen in the news in context of promoting. क्या प्रमोट करेंगे आप? क्या use of pipe natural gas ना, सीएनजी किट्स ना, वाटर मीटर्स ना। D is the right answer. एक बिलिंग तंत्र है, मैकेनिज्म है for solar energy by consumers for electricity they add to the grid. भाई आप जो यूज नहीं कर रहे हो वो ग्रिड में चली जा रही है, ठीक, चाहे वो विंड के थ्रू हो चाहे सोलर एनर्जी के थ्रू हो। सो 70 का D is the right answer. 71 पे आते हैं। कम ऑन 71। आपके सामने कलर दिख रहा है <clears throat> मेजेंटा, मेजेंटा, ब्लू रेड और व्हाइट मिला दे, ब्लू रेड और व्हाइट मिला दे तो मोवे। मेजेंटा वायलेट, वायलेट, देखिए जरा क्या लग रहा है आपको, green blue and white, check करिए, ब्लू रेड व्हाइट मोवे, सी का 4, ठीक। जैसे हमने सी का 4 मिलाया हमें तो आंसर ही मिल गया। ए का 2 बिल्कुल सही है, आइए देख लें जरा। बी का 3 बिल्कुल सही है, सायन ग्रीन और ब्लू एंड व्हाइट ठीक है, तो डी का 1 सही है।
ग्रीन और ब्लू लाइट मिला के। चलिए कर लिए हम। What is the name of deep sea submersible that imploded during an underwater voyage to Titanic? गहरे समुद्र में डूबने वाली उस पनडुब्बी का नाम क्या है जो टाइटेनिक जहाज के पोतावशेष की यात्रा के दौरान फट गई थी? उसी के नाम पे सैटर्न का लार्जेस्ट सैटेलाइट भी है। मैं नहीं बता रहा कि टाइटन, टाइटन। 18 जून 2023 टाइटन एक submersible operated by American tourism and expedition company Ocean Gate imploded during an expedition to view the wreck of Titanic in North Atlantic Ocean off the coast of Newfoundland, Canada. क्या नाम था? टाइटन। कौन सी कंपनी? ओशन गेट। चलिए, Which state government launched state level committee for vulture conservation proposed by National Action Plan for Protection of Vultures in India? Guys, ये वही राज्य है जो कीटोप्रोफेन को बैन कर चुका है। हमें एंडोसल्फान की कहानी याद है, हमने बायो मैग्निफिकेशन में पढ़ा है। क्लियर? राज्य कौन सा? तमिलनाडु। तमिलनाडु 77 का B is the right answer. ठीक, B is the right answer. आइए come on the next question. 10 captive नस्ल एशियाई विशालकाय कछुए मुख्य भूमि एशिया में सबसे बड़ी कछुए प्रजातियों में से एक हाल ही में किस राष्ट्रीय उद्यान में छोड़े गए थे? 10 captive breed Asian giant tortoise Menona emys, one of the largest tortoise species in mainland Asia, were recently released into which national park? Guys, ये तो नागालैंड के B is right answer. Ntangki राष्ट्रीय उद्यान में नागालैंड में छोड़े गए। ठीक, ये Asian giant tortoise critically endangered है by IUCN, high degree of threat इनके पास है। क्लियर? चलिए, बहुत प्यारा क्वेश्चन, ये दिसंबर 2022 की बात हो रही है। ठीक, अकॉर्डिंग टू, चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। टिलियाडेम्बी दुनिया के सबसे पहले पादप परागकण को, जिन्हें टिलियाडेम्बिस कहा जाता है, ये के टिलियाडेम्बी जीवाश्म हाल ही में किस देश में पाए गए थे? आपके पास ऑप्शन है चीन, ग्रीस, इंडिया, रशिया। कमेंट में आंसर लिखिए आप जल्दी fast. Guys, Russia is the right answer, Russia is the right answer, है ना। चलिए आइए अगले सवाल पे देखते हैं। बिल्कुल भाई, लिस्बन डिक्लेरेशन की बात करें, पुर्तगाल की बात करें तो संबंध इनका महासागर से, ओशन से है, लिस्बन डिक्लेरेशन। ठीक, 85 का डी इज द आंसर। 27 जून से 1 जुलाई 2022 की बात थी, ये हमने देखा था, है ना। चलिए, how many latitudes are there on the globe drawn at 1 degree interval? पहले भी कई, अभी मैं आपको मालूम होगा है ना कि इक्वेटर कॉमन है, फिर ऊपर और नीचे, है ना, 90 डिग्री नॉर्थ, 90 डिग्री साउथ। भाई लेटीट्यूड क्या है? Angular distance taken from the centre. तो 89 यहां, 89 यहां जोड़ लीजिए, 89 प्लस 89, 9 9 18 का 8 रिमेनिंग 1, 8 8 16 1 17 प्लस एक इक्वेटर 179।
ठीक, इक्वेटर को लेके कितने हो गए? 179। On which plateau Tropic of Cancer और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी Tropic of Cancer and I S T साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट। अब ये दोनों कहां क्रॉस करेंगे, दोनों कहां मिलेंगे? क्लियर है? मालवा, बुंदेलखंड, बाघेलखंड, क्या आपको आंसर दिख रहा है गाइस? ये कोरिया में, छत्तीसगढ़ के कोरिया में दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। क्लियर? यानी आपके पास C Baghelkhand is the right answer. Baghelkhand ये आपको दिख रहा है, दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं। ठीक, बाघेलखंड बुंदेलखंड के ईस्ट में है, north east MP and some part of UP, ठीक है, और इसके ईस्ट में आ जा रहा है। कौन सा उत्तराखंड का तिब्बत के बाउंड्री से, सीमा से नहीं लगा है? गाइस अभी जो प्रीवियस क्वेश्चन मैं इसी चैनल पर करा रहा हूं, सेम क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है। जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, इसी चैनल पे पिछले 35 वर्ष के अलग-अलग राज्यों में जो ज्योग्राफी के प्रश्न आए हैं, UPSC, UPPCS, बिहार पीसीएस, सारे मैं यहां करा रहा हूं। सेम क्वेश्चन आया हुआ है और हमने किया हुआ है। Almora is the answer, 109 का ए इज द आंसर। आप अल्मोड़ा को देख रहे हो, ये तिब्बत के बाउंड्री से नहीं लगा हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन, ये भी पहले आया हुआ है, where does El Nino current flow? खूब अच्छे से ऑफलाइन बैच में El Nino, La Nina, Indian Ocean dipole, positive dipole, negative dipole, Modoki, मैं अपने जीएस बैचेस में इनका मानसून पर प्रभाव, सारी बातें खूब अच्छे से समझाता हूं। So how they are formed in the Pacific Ocean, Prashant Mahasagar, B is the answer, 110 का बी। भाई एल नीनो एनसो का वार्म फेज है, आइए थोड़ा सा एक लाइन बता दूं। El Nino is the warm phase of ENSO, El Nino Southern Oscillation. Band of warm ocean water develops in central and east central equator, equatorial Pacific, ideal और 120 डिग्री वेस्ट के बीच में। ठीक, चलिए ज्यादा इसकी बात नहीं कर रहा मैं, आगे देखते हैं। लेक विक्टोरिया जब अफ्रीका रिफ्ट कर रहा है, अफ्रीका टूट रहा है, मैंने क्लास में कितनी बार कहा कि इस रीजन की मैपिंग इंपॉर्टेंट है, इस रीजन की मैपिंग इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं। Third largest fresh water lake in world, बिल्कुल सही है, statement 1 is correct. One of the great lake of, भाई अफ्रीका की तो ये लार्जेस्ट लेक है, है ना, सही है, कर लिया। तंजानिया के पास 49%, युगांडा के पास 45%, केन्या के पास 6%। ये तो गलत हो गया। The only outflow from Lake Victoria is Nile River, which exits the lake near Jinja, Uganda. ठीक, चलिए देख लिया। आपको ढूंढना था इनकरेक्ट, है ना, तो स्टेटमेंट 3 हो गया आपका इनकरेक्ट, और third largest fresh water lake in the world वाले स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए।
वर्ल्ड का लार्जेस्ट ट्रॉपिकल लेक है भाई, लेक सुपीरियर के बाद यही तो आ रहा है, लेक सुपीरियर के बाद यही तो आ रहा है। 1 and 3, A is the answer. चलिए पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। Surface area approximately 59,947 square kilometre. Lake Victoria is Africa's largest lake by area and world largest tropical lake and world second largest fresh water lake by surface area after Lake Superior in North America. Second है, थर्ड वाली पॉइंट गलत हो गई, ठीक। Lake Victoria is one of African Great Lakes. अगर स्टेटमेंट 2 की बात करें तो ये तो सही है, हमें ढूंढना incorrect. Lake area is divided among 3 countries, Tanzania 49%, Uganda 45% and Kenya 6%. तो 4 कंट्रीज वाली बात गलत हो गई, 1 एंड 3 इनकरेक्ट है। और आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हीट वेव के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए, आपको करेक्ट ढूंढना है। एबनॉर्मली हाई टेम्परेचर, अब 30 डिग्री पे थोड़े करोगे हीट वेव्स, प्लेन के लिए वो भी, इतना तो हम दिल्ली वाले झेलते रहते हैं, है ना। 40 डिग्री प्लेन्स के लिए है, अगर आईएमडी की बात करें 40 degree for plains and 30 degree for hilly regions, उल्टा कर दिया इन्होंने, नाइदर 1 नॉर 2। चलिए, heat wave is period of abnormally high temperature more than the normal maximum temperature that occurs during summer season in north western part of India. मार्च और जून के बाद के बीच में मैक्सिमम जुलाई तक, है ना। आईएमडी ने क्या कहा, भारतीय मौसम विभाग ने, heat waves need not to be considered till maximum temperature of station reaches 40 degree for plains and 30 degree for hilly regions.
है ना। चलिए ठीक है, आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइस कैसा किया आप लोगों ने, परेशान नहीं होना। क्रिस्टोफोलर, क्रिस्ट-, क्रिस्टोफर कोलंबस खोजकर्ता, उनका जन्म स्थान, ये तो इटालियन थे, क्या थे क्या? फालतू सवाल है। डी का वन, ए का तीन, Columbus Italy, Magellan Portuguese, D का वन, ए का थ्री, डी का वन, थ्री, डी का वन। अब इतने, इस तरह कौन याद रखेगा, है ना। आंसर मैंने दे दिया है, कोलंबस इटालियन थे, Cartier Saint Malo France, Drake English, Magellan Portuguese, ठीक है। एमिरेट्स ऑफ यूएई, यूएई के रियासती राज्य हैं अबू धाबी, सात इसमें एमिरेट्स हैं, राजधानी है Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah, Umm Al Quwain. यानी आपके पास B is the right answer, B is the right answer. UAE is an elective monarchy formed from federation of seven emirates, Abu Dhabi capital, Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah and Umm Al Quwain. ये सब आपको दिख रहा है।
Ras Al Khaimah, Umm Al Quwain, Ajman, Fujairah, Sharjah, Dubai, Abu Dhabi. Subarna Rekha कहां से, विलेज पूछ दिया, किस गांव के पास से निकलती है? नागरी विलेज इन रांची, नागरी। 115 का A is the right answer. कई बार भाई अगर ऐसे सवाल आए तो अगर आपने पढ़ा है तो कर लोगे, नहीं पढ़ा तो छोड़ दोगे। 116 पे आइए, national park sanctuaries are in Bihar. ठीक, इस बार बिहार स्पेशल कम पूछा है जो, तो बिहार में कौन कौन से हैं? Gautam Buddha wild life sanctuaries, Kaimur, Kanwar, Nakti, Nagi, Bhimbandh, Valmiki है ना, सो वाल्मीकि है यस, भीमबंध है yes, 1 and 4, B is the right answer, B is the right answer. ये आप देख सकते हो, नाकती जमुई, नागी जमुई, कांवर बेगूसराय, कैमूर, कैमूर एंड रोहतास, पंत राजगीर, भीमबंध मुंगेर, गौतम बुद्ध गया, वाल्मीकि पश्चिम चंपारण, विक्रमशिला गैंजेटिक भागलपुर, बरेला झील Salim Ali Vaishali, Sanjay Gandhi biological park Patna, Udaipur wild life Champaran, Valmiki Paschim Champaran. ठीक, चलिए गैंजेटिक डॉल्फिन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements. The Gangetic river dolphin endangered under IUCN list. अच्छा, does not have crystalline eye lens, rendering it effectively blind, बिल्कुल सही है। नेविगेशन एंड हंटिंग इकोलोकेशन करती, यस सही है। और इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। गाइस UPSC इसे पूछ चुकी है, इसे पूछ चुकी है, इसे पूछ चुकी है। सो, आपके पास all of the above, D is the answer. 1996 से ये एंडेंजर्ड है और इकोलोकेशन टेक्निक को फॉलो करती है। ठीक, रिवर गंडक को Narayani river in central Nepal कहते हैं। Narayani, Narayani river in central Nepal river Gandak को कहते हैं।
गोल्ड कहां मिलेगा? Gold is found in which of the following district? Jamui की बात हो रही है, जमुई 119 का A. Bihar department of mines and geology ने एक एक्सप्लोरेशन किया है और ट्रेस मिले हैं जमुई जिले में। त्रिवेणी नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? On which of the following river? Mayurakshi, Kosi, Son, Gandak. क्या आपको लग रहा है? गंडक नदी पे ये बना हुआ है, चंपारण जिले पे, ठीक। तो Gandak D is the answer. Placer, rich placer deposits of gold are found on Ghana coast and gold bearing veins are found in Brazil. ये तो जब हम पढ़ते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी तो उसके एविडेंस में बताता हूं मैं। At some point of time these continents were joined together along Atlantic coast. बिल्कुल सही है। Both A and R are true and R is correct explanation of A. बिल्कुल नोट्स में कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के जब कराता हूं एविडेंस तो ये वहां पे लिखवाता हूं गाइस, है ना। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 122। 122 Dharwad rock system, Dharwad rock system की बात करें तो ए का 3, 122 का बी इज द आंसर। थोड़ा धुंधला दिख रहा है, कोई बात नहीं, क्वेश्चन नंबर है आपके पास, ये पूरा डिटेल मैंने आपको दे दिया है, ठीक है। कौन सा, which the following is world richest region from marine biodiversity perspective comprising 21 island with estuaries, beaches, forest of near shore environment, sea grass, coral, salt marshes and mangroves. बहुत प्यारा क्वेश्चन है। किसकी बात हो रही है? Gulf of Mannar biosphere reserve की बात हो रही है। यहां पे सब कुछ है। 123 का बी है ना।
Local time of Thimphu class में कराया है, ट्रिक दिया आपको, E G A east gain aid, W L S waste loss subtract. क्या पूछा आपसे, देखिए जरा, जीसी लॉन्ग सीरीज में भी कराया था। Local time of Bhutan 90 degree east, जब ग्रीनविच पे 12 बज रहा है, 15 डिग्री पे एक घंटे, तो 15 6 का 90, दोपहर के 12 से 6 घंटे जोड़ लीजिए, 6 P M, B is the answer. ठीक, कौन सा करेक्ट है? Petroleum reserves are found in Aravalli, क्या बात हो जाता है ना। Mica is found in Koderma, बिल्कुल सही है, तभी आप इसे अभ्रक नगरी बोला करते थे। सी इज द करेक्ट, 125 का C is the right answer. Guys, मैंने अपने सेगमेंट के क्वेश्चंस जो ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, साइंस के क्वेश्चंस को डिटेल में आपको बताया। अगर कहीं पे आपको लग रहा है कि कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझसे संपर्क स्थापित कर सकते हो। फॉर एनी क्वेरीज आप चैनल से जुड़ जाएंगे, क्योंकि अभी देखा आपने जो मैं प्रीवियस क्वेश्चंस करा रहा हूं, बार बार मैंने कहा कि क्वेश्चंस आपको मिलेंगे क्योंकि मैं कई राज्यों के क्वेश्चंस करा रहा हूं। So guys, we have done lot of questions, more than 60 questions हमने यहां से कर लिया है, है ना। और आपके पास फॉर एनी असिस्टेंस लिंक दिया है, आप हमसे जुड़ जाएंगे। सो अजीत लाइव डॉट इन, आप इस पे व्हाट्सअप कर सकते हो, कोई क्वेरी है, team will respond, I will respond, है ना। टेलीग्राम के नीचे डिस्क्रिप्शन दिया है, आप जुड़ जाएंगे। ट्विटर और फेसबुक पे आप हमसे जुड़ जाओगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। टेक केयर, उदास नहीं होंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। गॉड ब्लेस यू। जय हिंद, जय भारत।